थेोरम के रूट 2 is irrational यह हमने प्रोव करना है यह आपको कैसे आएगा कि प्रूव रूट 3 is irrational रूट 5 is irrational रूट 7 is irrational ऐसे आएगा तो इस कोस्चिन को हमने कैसे सॉल्व करना है हमने जो हमने प्रूव करना ना उसका को प्रूव रूट पर ना उसका माण लेना है कि हमने माल लेना है तो इसका मितलब क्या है यह irrational है, ठीक है, contradiction पे work करेंगे हम इसके, तो हम क्या मानें के let root 2 be a rational number, हमने माल लिया, अगर root 2 rational number है, इसका contradiction मानना हमने, अब rational number है, तो rational numbers को हम P upon Q की form में express कर सकते हैं, तो हम root 2 को लिख सकते हैं, equal to P upon Q, where P and Q are co-prime numbers, यह भी साथ में condition होगी, co-prime numbers means, ऐसे numbers जिनका सिर्फ A की factor होता है, और वो होता है, 1, ठीक है, मैं यहां लिखा, मैंने, co-prime numbers क्या होते हैं, numbers that have only one common factor, that is one, ऐसे numbers जिनका सिर्फ A की common factor होगा, और वो होगा 1, और जिनका their highest common factor ही one है, ठीक है, कोई और common factor होगा ही नहीं, उनका, उनका हम co-prime numbers बोलते हैं, तो हमने माल लिया कि P और Q co-prime numbers है, means P और Q में सिर्फ A की common factor होगा, और वो होगा one, अब हमने के, इसको cross multiply करेंगे, तो root 2 Q equal to P आजएगा, squaring both sides, दोनों side पे square करेंगे, root 2 Q का whole square, P का whole square, तो यह क्या बन जएगा, 2 Q square is equal to P square, अब यहां से हमें क्या पाद चलेगा, कि 2 is divisible by P square, कि 2 P square से divisible है, तो 2 P से divisible होगा, अभी यहीं theorem read की थी हमने, कि अगर 2 divisible है, P square से, 2 P से भी divisible होजएगा, यहीं theorem पढ़की आएगा, ठीक है, तो 2 is divisible by P square, then 2 is also divisible by P, हमने क्या माल लिया, first हमारी assumption, यह आगी हमारी statement, अब इसके बाद क्या करना है, हमने क्या माल लेना है, कि कोई letter C भी हानी कोई integer, हमने माल लिया, कि C कोई integer है, तो P किसके को आजएगा, 2 C के, ठीक है, हम अब डिवाइड करेंगे, 2 divisible by P square, तो क्या आएगा, 2 P माल लो क्या आगया, 2 C आगया, ठीक है, यह सेम ही लिखने है, आपने ऐसे ही solution में, अब square करना, squaring both sides फिर से, इसका square किया, P square, इसका 2 C का whole square किया, तो 4 C square आगया, ठीक है, अब यह कट जागा, 2 1 is a 2, 2 2 is a 4, तो Q square आगया, 2 C square, अब यहाँ से क्या हो गया, 2 is divisible by Q square, तो 2 is also divisible by Q, अगर 2 Q square से divide होता है, तो 2 Q से भी divide होगा, ठीक है, यह से लिखे लो 2, अगर Q square से divide हो रहा है, यह Q square 2 से divide हो रहा है, तो यह 2 Q से भी divide हो जाएगा, अब यहाँ हमने क्या मालना था, कि P और Q क्या है, को prime factors हैं, numbers हैं, means P और Q में सिर्फ A की common factor होगा, वो होगा 1, देखें, यहाँ पे तो P भी, 2 किसको divide कर रहा है, P को भी कर रहा है, 2 किसको divide कर रहा है, Q को भी कर रहा है, it means इनमें एक और common factor आ गया, जो कि 2 आ गया, तो यह तो हमारे assumption के वो opposite हो गया, from 1 and 2, इसको हमने 2 माल लिया, second वाले को 2 माल लिया, अब 1 and 2 से हमें पता क्या पता चला, क्या conclusion आया, P and Q are not co-prime numbers, इसका मतलब तो यह हो गया कि P और Q co-prime numbers नहीं रहे, तो therefore our assumption was incorrect, तो इसका मतलब कि जो हमारे assumption वो incorrect थी, तो जो हमने मालना था root 2 rational है, तो वो भी incorrect होगा, तो root 2 क्या हो गया, prove हो गया कि irrational है, hence proved, therefore root 2 is irrational, hence proved, ठीक है,